दोस्तों, आपका Filmi Media चैनल में स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Taapsee Pannu स्टारर Thappad movie के सातवें दिन के Box office collection के बारे में। उससे पहले दोस्तों, अगर आप Filmi Media चैनल पर पहली बार आए हो तो Filmi Media चैनल को सब्सक्राइब कर ले और वीडियो को लाइक भी कर दे। तो दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, आपको बता दूं कि actress Taapsee Pannu starrer film Thappad 28 फरवरी को सिनेमा घरों में रिलीज की गई और समीक्षकों ने फिल्म की काफी सराहना की है। फिल्म में Taapsee Pannu ने शानदार अभिनय की है। दोस्तों, आपको बता दूं कि फिल्म में Taapsee Pannu के अलावा रत्ना पाठक शाह, Dia Mirza, राम कपूर और कुमुद मिश्रा ने भी अहम किरदार निभाए हैं। Taapsee Pannu की फिल्म Thappad की बजट की बात करें तो इस फिल्म की बजट लगभग 25 करोड़ रुपए बताया जा रहा है। स्क्रीन काउंट की बात करें तो Thappad movie को इंडिया में लगभग 2000 स्क्रीन मिले हैं। फिल्म के कलेक्शन की बात करें तो Taapsee Pannu की फिल्म Thappad पहले दिन 3 करोड़ 7 लाख रुपए की कमाई कर ओपनिंग ली थी, जबकि Thappad movie दूसरे दिन 5 करोड़ 5 लाख रुपए का बिजनेस करने में सफल रही। अगर बात करें फिल्म के तीसरे दिन यानी अपने रिलीज के पहले रविवार के Box office collection के बारे में तो Thappad movie अपने पहले रविवार को 6 करोड़ 54 लाख रुपए की कमाई करने में सफल रही, जबकि Thappad movie चौथे दिन 2 करोड़ 26 लाख रुपए का कारोबार करने में सफल रही है। अगर बात करें Thappad movie के पांचवें दिन के Box office collection के बारे में तो Thappad movie पांचवें दिन 2 करोड़ 21 लाख रुपए की कमाई की है, जबकि Thappad movie अपने छठवें दिन लगभग 2 करोड़ रुपए का कलेक्शन किया। वहीं अगर बात करें Thappad movie के सातवें दिन के Box office collection के बारे में तो अभी तक जो ऑक्यूपेंसी रिपोर्ट आ रही है उसके मुताबिक Thappad movie अपने सातवें दिन लगभग 1 करोड़ 80 लाख रुपए का कारोबार करती हुई नजर आ रही है। तो इस तरह से Thappad movie के 7 दिनों की इंडिया नेट कलेक्शन 22 करोड़ 93 लाख रुपए पहुंच जाती है। अगर बात करें फिल्म के world wide box office collection के बारे में तो Thappad movie के 7 दिनों की वर्ल्ड वाइड कलेक्शन 32 करोड़ 30 लाख रुपए रहा है। अगर ओवरसीज कलेक्शन की बात करें तो Thappad movie का ओवरसीज कलेक्शन 5 करोड़ 50 लाख रुपए हो गई है। वहीं अगर बात करें इंडिया ग्रॉस कलेक्शन की तो Thappad movie का इंडिया ग्रॉस कलेक्शन 26 करोड़ 80 लाख रुपए रहा है। दोस्तों, इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और दोस्तों, अगर आपने Thappad movie देखी हो तो आप हमें कमेंट करके बताएं कि आपको Thappad movie कैसी लगी और साथ ही साथ आपको किसकी एक्टिंग सबसे ज्यादा अच्छी लगी। दोस्तों, अगर चैनल पर पहली बार आए हो तो Filmi Media चैनल को सब्सक्राइब कर ले। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।